जय हिंद प्यारे दोस्तों, मैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। प्यारे दोस्तों, आज फिर हम लोग पढ़ेंगे एक सेट मगर प्यार से। सेशन को स्टार्ट करने से पहले बता दें, इसकी पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और 24 जुलाई 2023 का शिफ्ट नंबर वन पढ़ाने जा रहा हूं। स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। पहला क्वेश्चन, एक चोर को एक पुलिसकर्मी 500 मीटर की दूरी से देखता है, यानी चोर और पुलिस के बीच की दूरी 500 मीटर है। यहां तक हमें कोई दिक्कत नहीं। चोर भागने लगता है और पुलिसकर्मी उसका पीछा करता है। चोर 17 की स्पीड से भागता है और पुलिस 20 की स्पीड से पकड़ता है। 8 मिनट बाद उनके बीच की दूरी क्या होगी? सेम क्वेश्चन हम कई तरीके से कर चुके हैं, समझने वाले प्रोसेस से हम आपको बता रहे हैं। देखो, पहले तो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं तो डिस्टेंस एक तरीके से 500 मीटर कवर करनी है, सपोज दैट, और सेम डायरेक्शन में दोनों की रिलेटिव स्पीड यानी दोनों का अंतर 20 और 17 का अंतर 3 आया, और रिलेटिव स्पीड के लिए मतलब 3 के एम पी एच में होगा तो पाँच बटा अट्ठारह का गुणा कर लेंगे, जिससे मीटर पर सेकंड में हो जाएगा। तो कहीं ना कहीं 3 से ये 6 बार में गया, 5 से ये 100 बार में गया, 5 से ये 100 बार में, यानी 600 सेकंड। 600 सेकंड के बाद चोर पकड़ा जाएगा। कितने सेकंड में? 600 सेकंड। और 600 सेकंड को हम लोग बोलते हैं 10 मिनट। कितना बोलते हैं? 10 मिनट। 10 गुणे साठ छह सौ। तो 10 मिनट में देखा जाए 500 मीटर का जो गैप था उसको कवर कर लिया जाएगा। हमसे कह रहा है 8 मिनट के बाद की दूरी, तो पहले 8 मिनट में कितना गैप कवर कर लेते हैं पहले वो समझ लेते हैं। तो 10 मिनट में 500 मीटर का, तो बस 5 का ही गुणा हो रहा है, तो 8 मिनट में मतलब 50 का गुणा हो रहा है ना, तो यहां पर भी 50 का 400 मीटर का गैप कवर हो जाएगा। टोटल गैप है 500 का, टोटल गैप है 500 का, 400 का कवर हो गया तो 100 मीटर का गैप बना रहेगा, क्योंकि हमसे कह रहा 8 मिनट का खेला बताइए। तो 100 metre is the right answer of this one. बहुत सिंपल वे में आपको यह बता दिया गया है। देखो, दोनों के बीच की डिस्टेंस अभी 500 है, दोनों सेम डायरेक्शन भागते तो रिलेटिव स्पीड 20 और 17 का अंतर 3 गुणे पांच बटे अट्ठारह, यानी 600 सेकंड में चोर पकड़ा जाएगा। 6 सेकंड में यानी 10 मिनट में चोर पकड़ा जाएगा। तो 10 मिनट में चोर 500 मीटर भागता है तो 8 मिनट में कितना भागेगा? 400 मीटर। मतलब जो उन दोनों के बीच का गैप है, 10 मिनट में 500 मीटर का गैप फुलफिल हो जाता है तो 8 मिनट में 400 मीटर का गैप फुलफिल हो जाता है। तो बचा गैप कितना? 100 मीटर का। तो 5, सीधी बात है, आठ मिनट में 400 का गैप कंप्लीट तो 100 मीटर का गैप बना रहेगा। बाकी दूसरा प्रोसेस पहले ही पढ़ा चुका हूं, क्योंकि शुरुआत से सेट करा रहा हूं, तो आप देखिएगा। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, 720 में 8 का भाग दे दो, हाँ 720 से भाग नौ अट्ठे बहत्तर, नब्बे आया, पंद्रह छक्का नब्बे यानी इकसठ आया, माइनस एम ऐसे बत्तीस पंजा एक सौ साठ हो गया। देखो ये वैल्यू इससे जाती है कि नहीं ये मुझे नहीं मालूम, तो मैं अभी के लिए तो ऐसे कर ले रहा हूं, डिवीजन ऐसे इंटू ऐसे और सैंतीस डिवीजन ऐसे, सैंतीस से ये तीन बार में जाता है तो सोलह से एक बार चेक कर लेते हैं, सोलह से ये छियानवे, छियानवे और भी बचेगा चौदह जाएगा, सोलह से ये जाएगा छियानवे और सोलह नौ, एक सेकेंड रबड़ लेना पड़ेगा, सोलह छक्के छियानवे फिर चौदह यानी एक सौ चवालीस, सिक्सटी नाइन टाइम जाएगा। बस कर लो मेरे भाई, सॉल्व कर लो। अब क्या बचा, नौ त्रिका सत्ताईस, दो हासिल, अट्ठारह दो बीस, दो सौ सात ये हुआ। यहां जोड़ोगे तो माइनस एम ऐसे, बाकी अगर जोड़ोगे तो जीरो ऐसे, एक ऐसे आएगा, छः दूनी बारह, बारह नौ, बारह नौ इक्कीस, दो हासिल, ठीक है। आपके सामने इन दोनों का सिर्फ अंतर लेना है जो कि 104 आएगा, मुद्दा खत्म। बाकी अभ्यास पे डिपेंड है कि और स्टेप आप कैसे गैप करें। पी एक कार को पूरा करने में क्यू से दुगना या आर से तिगुना समय लेता है, यानी एक तरीके से ये टाइम की बातें कर रहा है हमसे, कौन सी, पी क्यू आर, ये टाइम की बात कर रहा है, पर रेशियो में पी क्यू से दुगना लेता है और आर से तिगुना लेता है, तो दुगना यानी टू इज टू वन और तिगुना यानी थ्री इज टू वन, समझ गए ना। तो पी तीन गुणा छह, छह का आधा तीन और ये दो, ये पूरी लाइन हो गई। देखो पी एक कार को पूरा करने में क्यू से दुगना, अगर क्यू तीन समय लेता है तो पी छह लेगा और आर से तिगुना तीन गुना, ठीक है, तो आप समझ गए होंगे। अच्छा ये जो शब्द अधिक है, तीन गुना अधिक समय, ये शब्द नहीं होगा। इंग्लिश में आप पढ़ोगे तो three times as long as R to complete a task, ठीक है। तो हिंदी में कभी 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 क्या बहुत हमने केसेस देखे हैं जहां गलत होता है शब्द, तो इंग्लिश में ही आप जरूर देखें, वरना तीन गुना अधिक का मतलब आप समझ रहे हो वो एक अलग सेंस निकलता है।
समझ गए ना? तो ये छह तीन दो, यदि वे एक, अरे इंग्लिश में देखो, P takes twice as long as Q, तो लॉन्ग एज क्यू तो तीन का छह हो गया, और thrice time as long as R to complete a task, तो यहाँ देखो इंग्लिश में कहीं मोर नहीं लिखा हुआ है, हिंदी में लिखा है, ठीक है। अच्छा ये टाइम हो गया। अगर हम एफिशिएंसी की बात करें, कार्य क्षमता की, तो आप मोटा मोटा देखो छह तीन दो, तो इसका एलसीएम छह आया। छह में छह से भाग दोगे एक क्षमता, छह में तीन से भाग दोगे दो क्षमता, छह में दो से भाग दोगे तो तीन, इनकी efficiency one is to two is to three हो जाएगी। याद रखें सर कैसे one by six, one by three, one by two करके सॉल्व करते हैं, क्योंकि टाइम इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एफिशिएंसी का, तो efficiency inversely proportional to time. अब हमसे कहता है क्यू अकेले वह कार पूरा करने में कितना समय लेगा। देखा यह जाए, हाँ अभी ध्यान देना, देखा यह जाए हमसे कह रहा है क्यू अकेले काम पर पूरा करने में, वे एक साथ कार को दो दिन में कर लेते हैं, तो एक दिन में वो कितने लड्डू बना लेते हैं, छह लड्डू बना लेते हैं। टोटल वर्क निकालना है, तो दो दिन में छह दूनी बारह, तो ये बारह लड्डू बना लेंगे। और मेरे भाई बात आ रही है किसकी, क्यू की आ रही है, तो क्यू तो एक दिन में दो लड्डू बनाता है, तो बारह बटा दो यानी छह आंसर आएगा। समझ गए। जनवरी 2022 में कृति ने ईएमआई का भुगतान किया जो उसके मासिक वेतन का 22% था। उसने शेष वेतन को किराने का सामान और कपड़ों की खरीदारी में इतने के अनुपात में बांटा। देखो बड़ा बेसिक क्वेश्चन है, बस पढ़ पढ़ के करना है। वेतन हमेशा हर बंदे का 100% होगा। 22% उसने ईएमआई में दे दिया, तो अब बचा कितना, 78%। कितना बचा, 78%। अब यहां कैलकुलेशन को समझना पड़ेगा, अब यहां खेलना नहीं है। फिर शेष वेतन को किराने का सामान और कपड़ों में सात और पांच, तो ये जो डिवाइड हो रहा है वो सात और पांच के रेशियो से डिवाइड होगा। फिर कहता है उसने कपड़ों की खरीदारी पे अट्ठारह हजार दो सौ रुपए लगाए, तो ये वाला पोर्शन कपड़े में अट्ठारह हजार दो सौ लगाया, तो ये वाला आपको पहले निकालना पड़ेगा। सर ये कैसे निकाले, जब पांच बराबर अट्ठारह हजार दो सौ के है, पांच बराबर अट्ठारह हजार दो सौ के, तो पांच से भाग दोगे दो सौ बीस यानी एक सौ बयासी गुणे बीस आएगा। यानी पांच में अगर मैं एक सौ बयासी गुणे बीस, क्योंकि बीस पंजा सौ तो दो जीरो लग जाएंगे, तो ये तो सात के लिए तो इसमें सात का गुणा और कर लो तो चौदह का पाड़ा पढ़ लो तो जीरो ऐसे, चौदह दुनिया अट्ठाईस दो हासिल, चौदह अट्ठे चौदह अट्ठे एक सौ बारह और दो चौदह, ग्यारह हासिल, और चौदह और ग्यारह होता है पच्चीस, पच्चीस हजार चार सौ अस्सी। यानी अगर पांच बराबर अट्ठारह हजार दो सौ की है तो सात बराबर पच्चीस हजार चार सौ अस्सी के होगा। इन दोनों को जोड़ लो, वही अठहत्तर परसेंट के बराबर होगा। अस्सी तो ऐसे आ जाएगा क्योंकि लास्ट में अस्सी और डबल जीरो है तो अस्सी तो ऐसे आ गया मेरे दोस्त। फिर चार दो छः हो गया, पच्चीस और अट्ठारह जोड़ोगे तो तिरालीस, यानी अठहत्तर परसेंट की वैल्यू तिरालीस हजार छह सौ अस्सी। ठीक है, यदि फरवरी 2022 में उसके वेतन में 16 परसेंट की वृद्धि हो जाए तो उसका वेतन क्या है? तो ये तो अठहत्तर परसेंट की वैल्यू आई। पहले तो वेतन निकाल ले मेरे भाई, वेतन हमेशा हंड्रेड परसेंट होगा, वेतन हमेशा हंड्रेड परसेंट होगा, यानी अठहत्तर से आपको यहां भाग देना पड़ेगा। आठ सत्ते छप्पन, नहीं सतछंग आठ छंग अड़तालीस, यहाँ छः है, आठ छंग अड़तालीस और पैंतीस, पाँच सौ साठ बार में जाएगा। अठहत्तर से आप भाग दोगे तो 560 बार में जाएगा। और अगर हम वेतन की बात करें तो 560 का गुणा कर लेंगे तो उसका वेतन छप्पन हजार हो जाएगा। ये हंड्रेड परसेंट वाला मेरे भाई। अब उसके वेतन में 16 परसेंट की वृद्धि हो गई तो इसका 16 परसेंट परसेंटेज से दो जीरो चलेगा तो एक जीरो तो रहेगा रहेगा। 16 निकाल लो, सोलह छक्के छियानवे, नौ हासिल, और 16 और 9, भाई 16 परसेंट निकालना ना, एक मिनट, सोलह पच्चीस अस्सी, अस्सी और नौ नवासी, जीरो छः नौ चार, चौसठ हजार नौ सौ साठ आंसर आएगा। एक बार मैं रिपीट कर देता हूं जिससे आपको बेहतर समझ में आ जाए। देखो, हर बंदे का जो वेतन होता है वो एज ए हंड्रेड परसेंट होता है। बाईस परसेंट उसने ई एम आई में खर्च किया तो सौ में बाईस गया तो अठहत्तर परसेंट बचा। ये जो अठहत्तर परसेंट है वो सात और पाँच के रेशियो में, और कपड़े में वो खर्च करता है अठारह हज़ार दो सौ रुपये, तो पाँच बराबर अठारह हज़ार दो सौ रुपये, तो सात बराबर पच्चीस हज़ार चार सौ अस्सी रुपये आया। अब इन दोनों को जोड़ेंगे तो ये अठहत्तर परसेंट की वैल्यू तिरालीस हज़ार छः सौ अस्सी आ गए। अठहत्तर से भाग दोगे तो पाँच सौ साठ बार में जाएगा। हंड्रेड परसेंट के लिए इसमें गुणा कर दोगे यानी छप्पन हज़ार उसका वेतन हो गया। अब कहता है उसका वेतन फरवरी 2022 में 16 परसेंट इंक्रीज हो जाएगा तो वो जोड़ दोगे चौंसठ हज़ार नौ सौ साठ। ठीक है, और कोई चारा नहीं, ऐसे ही करना है।
ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, सिर्फ आपको क्या चाहिए, पेशेंस। कहां भाग रहा है, देखो क्या चाहिए, पेशेंस। हमसे कहता है कॉट थीटा तीन बटा दो, तो मेरे दोस्त इसको ऐसे ले आओ, तीन ये हो जाएगा, दो ये, पाइथागोरस से ये रूट तेरह, क्योंकि तीन का स्क्वायर नौ, दो का चार होता है। अब रूट तेरह ऐसे, साइन थीटा का मान तो दो अपॉन रूट तेरह हो गया, टेन थीटा का मान तो दो बटा तीन हो गया। तो देखो ऊपर तो जीरो हो गया ना, अब नीचे कुछ भी आए, इनफाइनाइट वाला केस ही नहीं, जब दो में से दो गया जीरो आया तो zero is the right answer. ये देखो ये अलजेब्रा का बहुत प्यारा क्वेश्चन है। आप देखोगे हम दुनिया भर के कोर्सेज पढ़ाए हुए हैं, उनमें ये बताया हुआ है। देखो लेटेस्ट में तो नहीं आया है, पर पुराने में ये ऐसे क्वेश्चन बहुत आए हैं। अब लेटेस्ट 2023 में भी आ गया है, समझ गए ना। ये एक साइक्लिक ऑर्डर को फॉलो करता है, P बराबर Q के, देखो Q R, यानी इसमें जब हम लोग सॉल्व करें अगर शॉर्टकट तो P बराबर Q के और Q बराबर R के कर ले, इससे और एक ही पोर्शन को सॉल्व कर लो, एक वाले को सॉल्व कर लो, ठीक है। अगर बराबर है तो एक ही कर लो और बाकी सब वही पैटर्न में आएंगे। तो देखो Q से R गया, मेरी बात को सुनो, Q से R गया और ऊपर तो P स्क्वायर हो गया, नीचे सब बराबर है तो ये टू पी का होल स्क्वायर तो चार पी स्क्वायर हो गया, और ये Q को भी P मान लिया तो ये एक बटा तीन आ गया। जैसे ये एक बटा तीन आया वैसे पड़ोस में भी एक बटा तीन आएगा, वैसे एक बटा तीन आएगा, एक आंसर आएगा। आप प्रीवियस ईयर कोई सही से किताब खोलो, जैसे किरण पब्लिकेशन की किताब जो पढ़ाया दस हजार पांच सौ उसका अलजेब्रा पढ़ाया हुआ यूट्यूब में, पचासों क्वेश्चन इस साइक्लिक पैटर्न पे मिल जाएंगे, पचासों क्वेश्चन, ठीक है। तो ये इसका एक बेहतरीन तरीका है और इसी से करना चाहिए, अन्यथा खेला हो जाएगा। अब खेले में भी कोई डर नहीं, आप जनरल भी कर सकते हो, पी स्क्वायर क्यू माइनस तो A square minus B square ऊपर नीचे लगा लेना, उससे भी आंसर आ जाएगा। हाँ, ये नहीं कि यही है। डीई क्या कह रहा है हमसे, डीई एक वृत्त की जीवा है। देखो इसने जीवा शब्द बोला है इसलिए पेशेंस रखेंगे। डीई एक वृत्त की जीवा है और के डीई, देखो के शब्द आया के और डी ऐसा है तो ऐसे नहीं जाएगा, ये ऐसे एक छेदक है, ये ऐसे जाएगा। यदि केडी बराबर नौ, केडी नौ के, डीई सात के है, के एच बिंदु एच पर स्पर्श कर रहा है, यानी टेंजेंट की बात कर रहा है, ये टेंजेंट, और हमसे के एच का मान ही पूछा गया है। तो इसकी प्रॉपर्टी हम जानते हैं कि के एच का स्क्वायर जो हो जाएगा वो के डी इंटू के ई के हो जाएगा। के एच के डी तो ये तो 9 हो जाएगा, के ई तो 9 7 16 हो जाएगा, 144 हो गया। तो के एच का स्क्वायर बराबर 144 के, तो के बराबर किसके, 12 के। तो क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर मेरे दोस्त 12 आएगा। ये क्वेश्चन कह रहा है दिए गए व्यंजक का मान ज्ञात कीजिए, दिए गए व्यंजक का मान ज्ञात करो। देखो यहां फोर ए, ये फोर ए, ये फोर ए, ये फोर ए, कॉमन लेके काट दो, खत्म बात। 4 की पावर 4 64 होगा, 4 का स्क्वायर सोलह पचे अस्सी हो जाएगा। अच्छा 4 की पावर 4 64 नहीं 256 होता है, हाँ ये भी ध्यान रखना, सस्ता नशा कर रहा हूं मैं। 4 का क्यूब होता है 64, 4 की पावर 4 256 हो जाएगा, और 4 का स्क्वायर सोलह पचे अस्सी हो जाएगा। नीचे आ जाओ, 15 ऐसे होगा, और 2 का स्क्वायर कितना होगा, 4 होगा। ऊपर घटाओ, 6 ऐसे, 25 में से 8 गया, 17 आया, और नीचे क्या आया, 11, 11 से भाग दोगे 16 बार में। सिंपल सा क्वेश्चन। टेन टू अल्फा बराबर this one, और ये देखो हमें डायरेक्ट टेन पंद्रह का मान याद करना चाहिए, ठीक है। हमने बहुत सजेशन दिया है समाज को कि ये जो होता है वो टू माइनस रूट थ्री होगा, सीधे आपको याद करना है, ठीक है। निकालने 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 चक्कर नहीं पड़ना, सीधे याद करना है कि टेन पंद्रह two minus root three, cot पंद्रह टू प्लस रूट थ्री, ठीक है, साइन पंद्रह root three minus one upon two root two, cos पंद्रह root three plus one upon two root two, ठीक है। अभी मैं एग्जाम कार्ड की किताब यूट्यूब पे वीडियो डाला है ट्रिग्नोमेट्री का, सेम चीज वहां मिल जाएगा। अब देखा जाए टू ऐसे रूट थ्री का मान one point seven three two, बस घटा लो, मुद्दा खत्म। ये फर्जी क्वेश्चन, फर्जी क्या है देखो, cos A cos B sine A sine B और ये दो ऐसे, तो ये जो बन गया ना कॉस ए कॉस बी, तो ये फॉर्मूला होता है cos A cos B minus sine A sine B, तो कॉस ए प्लस बी का होता है, तो उनचास प्लस इकतालीस। अब बच्चा बच्चा जानता है कॉस नब्बे की वैल्यू जीरो होती है, तो दो आंसर।
अंकिता ने अपनी घड़ी, अंकिता ने अपनी घड़ी पांच परसेंट की हानि पर बेची, पांच परसेंट की हानि पर बेची। यदि वह तीन सौ रुपए अधिक पे बेचती तो पांच परसेंट का उसको लाभ होता, यानी पांच दूना दस परसेंट हो गया, पांच दूना दस, दस परसेंट की वैल्यू तीन सौ। तो घड़ी का विक्रय मूल्य क्या है? तो देखो यहां तो यदि लगा है तो यहीं पर बेचा है पांच परसेंट, यानी पिचानवे परसेंट पे अंकिता ने बेची। जीरो से जीरो, पिचानवे गुणे तीस कर लो, अट्ठाईस सौ पचास आ जाएगा। ठीक है, एक मीटर लंबा पाइप बनाया गया जिसका आंतरिक व्यास बाहरी व्यास की त्रिज्या के बराबर है। पाइपों को बनाने, बनाने के लिए कितनी सामग्री की आवश्यकता होगी यदि यह अठारह बटा सात घन मीटर पानी धारिता है। देखो यहां पर इसने जो ये धारिता दे दी, कैपेसिटी, तो धारिता जो होगी, देखो पहले मैं बात सुनो, यहां से त्रिज्या निकाल लेंगे भाई। अब जैसे आप लोटा देखो या कोई बोतल देखो, बाहर से उसका साइज कुछ होता है, अंदर से साइज कुछ, तो उसमें मोटाई होती है। बात समझ में आई? अब जैसे मान लो हम एक, एक लीटर की बोतल लें तो अंदर एक लीटर पानी आ रहा है, बाहर से लग रही है बहुत बड़ी है, तो पहले अंदर की त्रिज्या यहां से निकाल लेंगे। तो अंदर की त्रिज्या निकालोगे तो पाई आर स्क्वायर एच जो कि अट्ठासी बटा सात। अब हाइट तो वो वही रहेगी, हाइट में तो कोई कमी नहीं आएगी, यानी बाईस बटा सात ऐसे आर स्क्वायर, एक मीटर का पाइप है तो एक ऐसे रखो, eighty eight by seven, happy birthday, बाईस से गया चार बार, यानी त्रिज्या आ गई दो। यानी इंटरनल जो रेडियस होगी, इंटरनल रेडियस जो पाइप की बात कर रहा है वो मेरे दोस्त अब दो हो गई, और ऊंचाई तो एक ही मीटर है, जिसका आंतरिक व्यास बाहरी व्यास के बराबर है। देख लो आंतरिक व्यास बाहरी त्रिज्या के बराबर है, तो आंतरिक व्यास कितना है? चार है, दो दूना चार, तो इंटरनल जो रेडियस है वो दो है, व्यास तो देखो चार है ना, बाहरी त्रिज्या तो यानी कैपिटल आर बराबर चार के हो गया। समझ गए ना? अब हमसे कह रहा भैया पाइप बनाने में तो ये वाला formula pi R square minus R square गुणे एच, बस खेल जाओ। पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, नहीं बोला तो लेना ही होगा। चार का स्क्वायर सोलह में से चार गया तो बारह आ गया, और एच वन है मेरे दोस्त, इसका गुणा कर लो, कोई चारा ही नहीं। आ, या थ्री पॉइंट वन छत्तीस छत्तीस के समथिंग पर दो ऑप्शन है, तो चौबीस दो हासिल, चौबीस दो छब्बीस, सात से भाग दो, सात तीन इक्कीस, फिर चौवन आया, सात सत्ते उनचास, फिर पचास, समझ गए ना। तो राइट आंसर ही 37.7। बहुत से बच्चे इसमें डर गए होंगे, पर आसान क्वेश्चन था। किसी त्रिभुज की प्रत्येक भुजा 12, उसकी परित्रिज्या क्या होगी? देखो प्रत्येक भुजा 12 है तो वह इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया, और परित्रिज्या तो कैपिटल आर बराबर ए अपॉन रूट थ्री होगा, क्योंकि समबाहु त्रिभुज का जो सरकम रेडियस होता है वो ए अपॉन रूट थ्री और इन रेडियस आर बराबर small R A upon two root three होता है। मेरे दोस्त रख दो 12 ऐसे और रूट थ्री ऐसे, देख रहे हो, तो ये फोर रूट थ्री हो गया। किसी भी दो कक्षाओं में विद्यार्थियों की संख्या में अधिकतम अंतर, अधिकतम अंतर, अब अधिकतम अंतर के लिए देखो पेपर टाइम, अब ये नहीं, पहले देखो सबसे बड़ा कौन है, 45, 55, 50, 65, 58, 52, 68 बड़ा है। फिर सबसे छोटा देखो 45, 55, 50, 65, 58, 52, 54, 51, 44 सबसे छोटा है। तो अधिकतम अंतर तो दया यही हो जाएगा। ये स्पीड से देखना होगा, अब ये नहीं कि कौन बड़ा है, समझ गए ना, पहले सबसे बड़ा सबसे छोटा ढूंढ लो। ये 68 सबसे बड़ा, सबसे छोटा 44 होगा। कक्षा 7 में विद्यार्थियों की संख्या का कितना प्रतिशत है? कक्षा 7 में, अच्छा इसी 68 का ही निकालना है, मुद्दा खत्म। चाहो तो कर लो, 25 17 24 गुणे 25 तो 600 होगा, 600 बटा सत्रह, सत्रह ते इक्यावन, अब ये 90 हो गया, 90 हो गया तो पिचानवे, ए, पिचासी, तो पैंतीस पॉइंट समथिंग एक ही ऑप्शन है, पैंतीस पॉइंट समथिंग इंग्लिश वर्जन। यदि वृत्त के केंद्र से 21 सेंटीमीटर की दूरी पर एक 40 सेंटीमीटर लंबी जीवा खींची जाती है, देख रहे हो, वृत्त के केंद्र से 21 सेंटीमीटर दूरी में 40 सेंटीमीटर की जीवा खींची जाए तो ये तो बराबर भागों में डिवाइड कर देगी, यानी ये 20 हो जाएगा, ये 20 और ये 21। और आपको ट्रिपलेट्स पढ़ाया जाता है पाइथागोरस का 21 20 29, ये ट्रिपलेट्स होता है 20 21 29, इसको याद कर लेना। दो छोटी भुजाओं के वर्गों का योग बड़ी भुजा के वर्ग के बराबर होता है और इसको पढ़ाया जाता है, सभी टीचर पढ़ाते हैं, ये नहीं कि हम ही पढ़ा रहे हैं। एक स्कूल भ्रमण के दौरान, समझना दिया इसमें, एक स्कूल भ्रमण के दौरान जूनियर स्कूल के प्रत्येक छात्र ने 325 रुपए शुल्क लिया गया। कहां गया? मतलब 325 रुपया जूनियर वालों से लिया गया, सीनियर स्कूल वाले से 400 रुपये ले लिया गया। जूनियर स्कूल में 80 छात्र थे, और संयुक्त में तीन सौ बावन, सीनियर में छात्री पूछा गया, मिक्स एंड एलिगेशन लगा दो, क्योंकि हमेशा याद रखना ये क्वांटिटी का रेशियो आता है, ठीक है। तो 400 में तीन सौ बावन गया तो 48 आएगा, और यहाँ घटाओगे तो आई थिंक सो सत्ताईस, सत्ताईस आया, तीन से काटो सोलह और नौ, सोलह बराबर अस्सी के, सोलह पाँच है अस्सी, तो नौ बराबर पैंतालीस के, यानी पैंतालीस लोग थे। तो ये one of the best solution होता है इसका, और ऐसे ही करना। निम्नलिखित को हल कीजिए। अब सिंप्लीफिकेशन क्वेश्चन, सावधानी हटी दुर्घटना घटी। देखो ये छह तीन नौ, तो यहां माइनस नौ आया, छह में तो ये माइनस का तीन माइनस माइनस प्लस हो गया, तो छह, ए, नौ तीन बारह डिवाइड बाय दो तो छह आ गया, और बाहर क्या है गुणा तीन, मुद्दा ही खत्म, चार आंसर। एक निश्चित आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात थ्री टू टू है और उसका क्षेत्रफल 150 है। एक निश्चित आयत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात इतना है, यानी लंबाई थ्री एक्स है, चौड़ाई टू एक्स है और क्षेत्रफल उसका डेढ़ सौ है। छह से भाग दे दो तो एक्स स्क्वायर बराबर पच्चीस के, एक्स बराबर किसके आ गया, पांच के आ गया। परिमाप चाहिए, आयत का परिमाप, तो इसका डबल मतलब तीन एक्स दो एक्स, तो ये पांच एक्स, पांच का डबल दस एक्स परिमाप हो जाएगा। सम ऑफ ऑल साइड होता है। Fifty is the right answer. ये question A square plus B square C square minus A B minus B C minus C है। अभी रेलवे पढ़ा रहे उसमें भी भर भर के आया है। देखो ये जो फॉर्मूला है ना मेरे भाई, इसका फॉर्मूला आपको ये वाला याद करना पड़ेगा, ठीक है। अलजेब्रा में भर भर के पढ़ाया जाता है, सभी पढ़ाते हैं ये वाला। और ये वाला ज्यादातर कहां पढ़ाया जाता है, जैसे A cube plus B cube plus C cube minus का थ्री ए बी सी बराबर जो होता है A plus B plus C bracket में A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, वहां पर इसको समझाया जाता है। अब कुछ करना ही नहीं दिया, एक बटा दो ए माइनस बी तो एक का स्क्वायर एक, बी माइनस सी एक का स्क्वायर एक, सी माइनस ए एक सौ तीन में से एक सौ दो, दो का स्क्वायर चार, पहले भी आया है पेपर में, ठीक है, ये नहीं कि पहली बार आ रहा है। पी क्यू आर एक कार को 10 15 20 दिन में कर सकते हुए एक साथ कार करे तो कितने दिन में? देखो पी किसी कार को 10 दिन में कर सकता है, क्यू उसी कार को 15 दिन में कर सकता है, आर उसी कार को 20 दिन में। एलसीएम 60 आया, क्षमता 6 4 3 आया, और बस भाग देना है 13 से। टाइम एंड वर्क तो बड़ा आसान पूछा गया अभी तक तो।
एक डीलर अपने माल पर क्रय मूल्य से 20% अधिक अंकित करता और 15% छूट देता तो कुल लाभ। आप मोटा मोटा समझो, 100 रुपया की चीज थी, 120 छाप दिया, कह रहा पंद्रह परसेंट, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, पंद्रह गुणे बारह एक सौ अस्सी, जीरो जीरो कट जाएगा तो अट्ठारह रुपए कम कर दो, एक सौ दो, तो 100 की चीज 102 में तो 2 रुपया का उसको लाभ हो रहा है, मोटा मोटा, समझ गए। एक पुलिसकर्मी चोर का पीछा करता है, पुलिसकर्मी चोर के पीछे आठ और सोलह, दस मिनट में, यदि पुलिसकर्मी 10 मिनट देरी से दौड़, दौड़ना शुरू करता है तो चोर कितना, अब एक चीज समझो, 10 मिनट देरी से चलता है यानी 10 मिनट में चोर भागेगा। चोर की जो स्पीड है 6 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो 10 मिनट में 6 किलोमीटर प्रति घंटा यानी 60 मिनट में 6000 मीटर, 60 मिनट में 6000 मीटर यानी 1 किलोमीटर आगे जाकर चोर चुपचाप खड़ा है। पहले बात को समझो, यही, यही मैटर है, नहीं समझे। अब ऐसा तो है नहीं कि चोर बगल में ही खड़ा है पुलिस पकड़ ले, कभी-कभी होता भी है, ठीक है। तो चोर चोरी कर रहा और 10 मिनट के बाद पुलिस को मालूम चला, तो चोर की स्पीड 6 किलोमीटर प्रति घंटा, तो 10 मिनट में वो 1 किलोमीटर पुलिस से आगे रहेगा अभी की डेट में। अब पुलिस इसको पकड़ेगी तो पुलिस की स्पीड ज्यादा होगी तभी पकड़ में आएगा, अन्यथा नहीं। अब देखो दोनों के बीच की डिस्टेंस एक है और रिलेटिव स्पीड 8 और 6 का अंतर क्या आया, 2 आया, 8 और 6 क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रहा है, 1/2, यानी 1/2 घंटे के बाद चोर पकड़ा जाएगा। तो वह चोर को कितनी दूरी पर पकड़ लेगा, तो कौन पकड़ेगा, पुलिस। पुलिस की स्पीड 8 है और आधे घंटा पुलिस भागी है, यानी 4 किलोमीटर की दूरी पर पुलिस चोर को पकड़ लेगी। ऑलमोस्ट सभी सेटों में इस पैटर्न का क्वेश्चन पाया गया। इस सेट में तो 2 आ गए, शुरुआत में भी था एक, ठीक है, ऑलमोस्ट मतलब ये समझ लो। और एक और बात बताएँ, अभी तक कंपाउंड इंटरेस्ट का क्वेश्चन नहीं आया, 24 तारीख आ गई। साधारण ब्याज की किस दर पर कोई राशि 12 वर्ष में स्वयं की 4 गुनी हो जाती है। आप मोटा मोटा देखो, वैसे तो मैं डायरेक्ट बता दूँ, आप 4 गुनी हो जाती है, 4 गुनी का मतलब 3 गुना ब्याज मिलेगा। भाई 100 रुपया 400 हो गया तो 3 गुना ब्याज किस पे, पी पे मिलेगा, 12 साल में मिलेगा, रेट निकालना है। ऐसे कर लो ज्यादा समझ में आएगा। इससे ये 4 बार में गया और 4 से ये 25 बार में, रेट 25% हो गया, समझ गए। बोट एंड स्ट्रीम का ये क्वेश्चन आ गया। पेशेंस, बोट एंड स्ट्रीम में तो पेशेंस रखो। एक नाव धारा की विपरीत दिशा में 120 किलोमीटर जाने और वापस आने में, यानी धारा की विपरीत दिशा में जा रही है 120, विपरीत दिशा को, विपरीत दिशा को हम लोग बोलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, विपरीत दिशा को हम लोग बोलते हैं आ, क्या बोलते हैं आप, डाउन स्ट्रीम बोलेंगे। तो विपरीत दिशा में डाउन स्ट्रीम में आएँगे हम लोग, समझ गए।
और 120 विपरीत डायरेक्शन में, समझ गए, सॉरी विपरीत डायरेक्शन को हम लोग अप स्ट्रीम बोलते हैं, ठीक है, विपरीत डायरेक्शन को हम लोग अप स्ट्रीम बोलते हैं, ठीक है। और सेम डायरेक्शन में जो धारा के साथ जाएँगे तो उसे डाउन स्ट्रीम बोलेंगे, और 30 घंटे का समय लगेगा। और उस नाव को धारा की विपरीत दिशा में 25 किलोमीटर, धारा की विपरीत दिशा में 25 किलोमीटर, और धारा की दिशा में 40 किलोमीटर, कुल 7 घंटे लगेंगे। कुल कितने लगे? 7 घंटे लगेंगे। पहले बोलो हाँ, यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, समझ में आया? वह नाव शांत जल में, अब देखो यहां से हमें ए जिसे हम लोग डाउन स्ट्रीम बोल रहे हैं, बी जिसे हम लोग अप स्ट्रीम बोल रहे हैं, और हमसे कह रहा शांत जल में, शांत जल में होती है नाव की चाल, तो ए जो होता है वो U one plus U two होता है, बी जो होगा वो U one minus U two होगा। तो हमें you one निकालना है जो कि एक बटा दो ए प्लस बी, ये सिखाया जाता है, आप किसी से पढ़ो सब पढ़ाएँगे। अब हमें ए और बी निकालना है, या तो दिमाग लगा लो, देखो इसमें दिमाग लग जाएगा। दिमाग कैसे, 5 का मल्टीपल, देखो 120 25 5 का मल्टीपल है, 120 40 5 का मल्टीपल है, मोटा मोटा। तो 5 से पहले खेलना सीखो। अगर मैं 5 से भाग देता हूं, मान लो बी बराबर 5 मान लेता हूं, पहले बात को सुनो, तो ये 24 बार में गया 3, तो ये 24 बार में, ये 6 6 बार में, यानी ए 20 होगा। तो ये देखो 24 6 30 हो गया, तो यहां पर 5 बी 5 माना और यहां 20, तो ये 2 7 भी हो गया, फिट बैठ गया। यानी ए बराबर 20 के और बी बराबर किसके, 5 के। अब कुछ लोग कहेंगे कि सर आपने तो पहले सॉल्व करके बैठे हो तो ऐसे निकाल लिया। मेरे भाई आप मेरे कोई वीडियो सही से देखो जाके, किसका, बोट एंड स्ट्रीम का, वहां हम यही कला सिखाते हैं। हाँ कुछ क्वेश्चन में जब कॉमन वॉमन कुछ ना हो तो चुपचाप आपको ए बी कैलकुलेट करना होगा। जैसे 120 बटा ए लिखा है, 40 बटा ए, तो 40 बटा ए में ऊपर 3 का गुणा करके सॉल्व करो, फिर ए निकालो बी निकालो, समझ गए ना। अब यहां तो आसान हो गया, तो मैं क्या करूं, मैं क्या करूं, 20 25 यानी शांत जल में नाव की चाल 25 बटा दो, मतलब हाँ पच्चीस बटा दो, दो आएगी, तो न-, 16 घंटे में कितनी दूरी, तो डिस्टेंस बराबर स्पीड इंटू टाइम, तो 25 बटा दो और 16 घंटे, 2 से ये 8 बार में गया, 25 अट्ठे 200, 200 किलोमीटर। अंतिम क्वेश्चन जो कि डीआई का मेरे दोस्त कहता है निम्नलिखित पाई चार्ट में लड़कियों के 5 कॉलेज है, इतना ठीक है, सभी 5 कॉलेजों में लड़कियों की कुल संख्या 2500 है। सी और ई में लड़कियों का औसत ज्ञात करो, सी और ई, सी में 20% है, ई में 26% है, तो टोटल 46 हो गया। 46 का आधा 23% हमें चाहिए। अब ये 23% किसका चाहिए, 2500 का चाहिए। दो जीरो तो बलिदान मांग लेता है, 25 गुणे 23 तो 576 में एक कम किया 575 आ जाएगा। तो उम्मीद है ये सेट आपको समझ में आ गया होगा, पूर्णतः आपको करा दिया गया बहुत कम समय में। अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए। धन्यवाद।